Hello students, how are you? Hope you are in good health and must be studying well. I am Rahul Bhatnagar, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम अपने फाइनल अकाउंट के चैप्टर को कंटिन्यू करने वाले हैं और हमारा ये फाइनल अकाउंट का चैप्टर स्टूडेंट्स अब फाइनल स्टेज की तरफ आने लगा है। आज के इस वीडियो में हम अपनी दो एडजस्टमेंट एंट्रीज़ को समझेंगे, Interest on Capital और Managers commission. ये दोनों एडजस्टमेंट एंट्रीज बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे पहले की वीडियोस में स्टूडेंट्स हमने provisions for discount on debtors, यहाँ तक की सारी एडजस्टमेंट एंट्रीज़ को हमने बहुत अच्छे से समझा है। हमने इनके बेस कंसेप्ट को समझा है, हमने इनकी जनरल एंट्रीज समझी हैं, हमने इनकी प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स करी हैं, इलस्ट्रेशंस हमने इनकी खूब खूब सारी करी हैं। उम्मीद करता हूँ आपने मेरे वो सब वीडियोज़ देखे होंगे और अच्छे से समझे होंगे। आज हम समझते हैं Interest on Capital और Managers commission को। सबसे पहले Interest on Capital को लेते हैं। स्टूडेंट्स, जैसा कि आप जानते हैं, जो बिजनेस के अंदर कैपिटल इन्वेस्टेड होती है वो किसकी होती है? वो उसके ओनर की होती है। जो बिज़नेस का जो ओनर है उसकी होती है, जिसको हम प्रोपराइटर भी बोलते हैं। तो जो बिज़नेस का ओनर है वो ये चाहता है कि जो मैंने फ़ंड इन्वेस्ट किया है अपने बिज़नेस के अंदर, तो मुझे कुछ नॉर्मल रेट ऑफ इंटरेस्ट के हिसाब से कुछ मुझे इंटरेस्ट तो मिले। अगर मान लीजिए वो उसी पैसे को कहीं बैंक में इन्वेस्ट करता या कहीं और बाहर इन्वेस्ट करता तो उसको कुछ तो इंटरेस्ट मिलता ना। तो वो यही चाहता है कि मेरे को भी इंटरेस्ट मिले, मेरा बिज़नेस ही मुझे इंटरेस्ट दे। तो क्या होता है, अगर बिज़नेस उसकी कैपिटल पर इंटरेस्ट देता है तो बिज़नेस के लिए ये एक एक्सपेंस हो जाता है और फ़ायदा किसको होता है? ओनर को होता है, प्रोपराइटर को फ़ायदा होता है, वो उसकी कैपिटल में ऐड हो जाता है। तो इसकी जनरल एंट्रीज को हम समझते हैं, क्योंकि ये बिज़नेस के लिए एक एक्सपेंस है तो हम क्या करेंगे, Interest on Capital को हम डेबिट कर देंगे। Interest on capital account debit, और क्रेडिट किसको करेंगे हम? कैपिटल अकाउंट को। ये हमारा एक्सपेंस है, एक्सपेंस है तो हमने इसको डेबिट कर दिया और कैपिटल अकाउंट को हमने इंक्रीज़ कर दिया, लायबिलिटी को हमने इंक्रीज़ कर दिया, इसलिए हमने इसको क्रेडिट कर दिया। At the end of the accounting period क्या करते हैं हम, इस Interest on Capital अकाउंट को भी हम क्लोज करते हैं। इसको हम क्या करेंगे, क्रेडिट कर देंगे और P&L account को हम डेबिट कर देंगे। P&L account को डेबिट किया टू Interest on Capital.
तो अब समझने वाली बात यह है कि Interest on Capital अगर आपको आउटसाइड दिया हुआ है, outside trial balance as an adjustment entry, तो ये कहाँ जाएगा? दो जगह जाएगा। एक पहली जगह कहाँ जाएगा? P&L account में, डेबिट साइड। ये P&L account अगर है तो हमारे इसके डेबिट साइड में आ जाएगा Interest on Capital. और दूसरी साइड कहाँ जाएगा? दूसरी साइड जाएगा ये बैलेंस शीट में। बैलेंस शीट्स में हमारी लायबिलिटी साइड में कैपिटल के अंदर ये ऐड हो जाएगा Interest on Capital. यहाँ पे एक चीज़ और बताना चाहूँगा स्टूडेंट्स, ये जो हमारी कैपिटल होती है ये कैपिटल होती है at the beginning of the accounting period, और इसी के ऊपर ही Interest on Capital दिया जाता है। इसके बाद हम क्या करते हैं, हम ऐड कर देते हैं नेट प्रॉफिट को, और अगर लॉस हुआ है तो हम नेट लॉस को लेस कर देंगे, और फिर लास्ट में हम क्या करेंगे, ड्राइंग्स को माइनस कर देते हैं इन केस अगर ड्राइंग्स हैं तो। और यहाँ पे आ जाती है आपकी नेट कैपिटल आ जाती है जो आपकी end of the accounting period है। यहाँ जो कैपिटल है ये at the end of the accounting period है, और ये जो कैपिटल होती है हमारी beginning of the accounting period होती है, और इसी कैपिटल के ऊपर इंटरेस्ट दिया जाता है। अब आइए सेकंड एस्पेक्ट, अगर ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया हुआ है, इनसाइड ट्रायल बैलेंस, तब कहाँ इसको लेके जाएंगे? अगर इनसाइड ट्रायल बैलेंस में है तो सिर्फ से हम इसको P&L account के डेबिट साइड में दिखाएंगे। एक एंट्री होगी इसकी P&L account debit side, और जो दूसरी एंट्री होती है वो नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पे ये माना जाता है कि कैपिटल में जो कैपिटल दिखाई हुई है ये ऑलरेडी एडजस्टेड कैपिटल है, Interest on Capital इसके अंदर एडजस्ट हुआ हुआ है, तो इसलिए इसकी सिर्फ से एक एंट्री होगी। तो अब आपको अगर ये समझ में आ गया है तो अब हम अपने नेक्स्ट एडजस्टमेंट एंट्रीज की तरफ चलते हैं, जिसका नाम है Managers commission. बहुत इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट एंट्री है स्टूडेंट्स। अक्सर स्टूडेंट्स को इसमें डाउट्स रहता है, कुछ कुछ कन्फ्यूजन्स रहता है कैलकुलेशंस के अंदर। तो इसको समझने के लिए हम एक कंप्लीट इलस्ट्रेशंस करते हैं, जिसके अंदर हम ट्रेडिंग अकाउंट भी करेंगे, P&L account भी करेंगे और बैलेंस शीट भी बनाएंगे, और उसके बीच में ही हम Managers commission की थ्योरी को भी समझेंगे और इसके प्रैक्टिकल भी इसको हम साथ ही करेंगे। तो मैं अभी इसको रब करता हूँ और आपके लिए कंप्लीट इलस्ट्रेशंस लेके आता हूँ, तब तक आप बने रहिए मेरे साथ।
Welcome back students. अब हम एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम करते हैं। इसके अंदर हम अपनी आज की दोनों एडजस्टमेंट एंट्रीज़ को, Interest on Capital और Managers commission, इसको समझेंगे भी और इसको प्रैक्टिकली सॉल्व भी करेंगे। ये क्वेश्चन स्टूडेंट्स आपकी T S Grewal की बुक से लिया है मैंने और अनसॉल्व्ड क्वेश्चन है, इसका सॉल्यूशंस आपको नहीं दिया है, हमें खुद ही हम इसका आंसर्स निकालेंगे। ये आपकी प्रैक्टिकल प्रॉब्लम नंबर 29 है, पेज नंबर 19.83। आपके पास अगर T S Grewal की बुक है तो बहुत अच्छी बात है, आप इसको देख लीजिए, पेज नंबर 19.83, क्वेश्चन नंबर 29। और अगर नहीं है तो मैं इसका स्क्रीनशॉट आपके वीडियो पे लगा दूंगा और आप उसको पॉज करके आराम से नोट डाउन कर सकते हो। तो अब मैं इस इलस्ट्रेशंस को धीरे धीरे पढ़ता हूँ और हम इसकी एंट्रीज करते जाएंगे। Following the trial balance of Atam Prakash as on 31 March 2018। आपको ट्रायल बैलेंस दी हुई है। सबसे पहले हमने ये देखना होता है कि हमारी ट्रायल बैलेंस टैलीड है कि नहीं है। ये ट्रायल बैलेंस हमको टैलीड दी हुई है, 41,22,000 से टैलीड है। अब हम इसकी एडजस्टमेंट एंट्रीज़ को एक दफ़े देख लेते हैं। अब स्टूडेंट्स मैं आपको एडजस्टमेंट पढ़ के सुनाता हूँ और ये जो एडजस्टमेंट्स जिन अकाउंट हेड की होंगी हम उसके आगे स्टार लगा देंगे और उनको हम इनर कॉलम में लिखेंगे, आउटसाइड कॉलम में नहीं लिखेंगे। एक ये प्रैक्टिस बना लीजिए, हमेशा एडजस्टमेंट पढ़िए और ट्रायल बैलेंस में जहाँ जो अकाउंट हेड दिया हुआ है उसके आगे स्टार लगा लीजिए, उसको इनर कॉलम में कर। तो पहली एडजस्टमेंट तो स्टॉक की होती है, वहाँ कोई स्टार लगाने की ज़रूरत नहीं है। Stock on 31 March 2018 was valued at ₹5,30,000। Second adjustment entry है, salaries have been paid so far for 11 months only. Salaries के ऊपर हम स्टार लगा लेते हैं। सैलरीज आपकी दी हुई है 55,000 की, हमने यहाँ पे स्टार लगा लिया। Unexpired insurance ₹1,000, insurance हमको दिया हुआ है 4,000 रुपीज़, हमने यहाँ पे भी स्टार लगा लेते हैं। Commission earned but not yet received amounting ₹1,220 plus IGST 12% is to be recorded in the books of accounts. Commission students हमको क्रेडिट साइड में दिया हुआ है, it means हमने कमीशंस को अर्न किया है, हम यहाँ पे भी स्टार लगा लेते हैं। फिफ्थ एडजस्टमेंट एंट्री है, provisions for doubtful debt is to be brought up to 3% of the sundry debtors. Sundry debtors के ऊपर स्टार लगा लीजिए। Manager is to be allowed a commission of 10% of net profit after charging such commissions. Manager commission हम सबसे आखिर में निकालेंगे। मैनेजर कमीशन आपको ट्रायल बैलेंस में नहीं मिलेगा, ये हमें कैलकुलेट करना होता है, इसमें स्टार आप नहीं लगा सकते। चलिए और आगे चलते हैं। Furniture is to be depreciated at 10% per annum. Furniture account के ऊपर आप स्टार लगा लीजिए। फर्नीचर हमको दिया हुआ है 1 लाख रुपीज़ का।
Only 1/4 of advertisements are to be written off. Advertisement जो एक्सपेंस दिया हुआ है उसका सिर्फ से 1/4 ही रिटर्न ऑफ हुआ है, 50,000 दिया हुआ है, हमने इसके ऊपर भी स्टार लगा दिया। अब हम ट्रायल बैलेंस की एक एक एंट्री को इसमें पुट करते चलेंगे और जो स्टार लगा हुआ है उसको हम इनर कॉलम में लिखेंगे। तो चलिए, सबसे पहली एंट्री है कैपिटल दिया हुआ है 8 लाख रुपीज़। कैपिटल कहाँ जाएगा? हमारा बैलेंस शीट में आ जाएगा। कैपिटल को हम दिखा देते हैं, इनर कॉलम में ही दिखाएंगे कैपिटल 8 लाख रुपीज़, ठीक है। और आगे चलते हैं, drawings account 60,000 rupees. Drawings है, हमें माइनस होगा हमारी कैपिटल में से, ड्राइंग्स 60,000 रुपीज़। हमारी कैपिटल बैलेंस कितनी रह गई? 7,40,000, ठीक है। Stock on 1 April, opening stock हमको दिया हुआ है 4,50,000। ओपनिंग स्टॉक हमारा कहाँ जाएगा? टू ओपनिंग स्टॉक 4,50,000 हमारा ट्रेडिंग अकाउंट में आ गया ये। और आगे चलते हैं, परचेजेज है 26 लैक्स की, टू परचेजेज 26 लैक्स। हमने स्टार नहीं लगा रखा है, इसका मतलब परचेजेज में कोई परचेज रिटर्न नहीं है। चलिए, सेल्स 31 लाख रुपीज़ की, बाय सेल्स अकाउंट लिखेंगे, by sales 31 lakhs. Next is furniture 1 lakh rupees. इसके ऊपर हमने स्टार लगा रखा है। फर्नीचर हमारा बैलेंस शीट आइटम है और इनर कॉलम में हम लिखते हैं furniture 1 lakh. Next is sundry debtors 4 lakh rupees. इसके ऊपर भी स्टार लगा रखा है, ये भी हम इनर कॉलम में लिखेंगे sundry debtors. Next is freight and octroi. Freight हमारा ट्रेडिंग अकाउंट में आता है डेबिट साइड में, तो हम इसको ट्रेडिंग अकाउंट में लिख देते हैं 46,000 rupees. 46,000 rupees freight to freight account. Next is trade expense. Trade expense हमारा स्टूडेंट्स इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस होता है, तो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस हमारा P&L account में आता है। P&L account हम शुरुआत कर लेते हैं यहाँ से, trade expenses to trade expense.
कितना दिया हुआ है ये 5,000 रुपीज़। और आगे चलते हैं, सैलरीज 55,000 रुपीज़। टू सैलरीज के आगे हमने स्टार लगा रखा है, तो इसका मतलब हम इसको इनर कॉलम में लिखेंगे, सैलरीज है हमारी 55,000। नेक्स्ट है रेंट है 24,000, टू रेंट अकाउंट 24,000। कोई स्टार नहीं है, इसका मतलब इसको डायरेक्ट हम बाहर लिख सकते हैं। नेक्स्ट है एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस, स्टार लगाया हुआ है 50,000, टू एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस 50,000। और आगे चलते हैं स्टूडेंट्स, इंश्योरेंस कमीशन 4,000 रुपीज़, इस पर भी स्टार लगाया हुआ है, इसको भी हम इनर कॉलम में लिखेंगे to insurance premium 4,000। Next is commission 13,000 rupees, ये हमें क्रेडिट में दिखाया हुआ है ट्रायल बैलेंस में, इसका मतलब ये कमीशन हमको रिसीव हुआ है। तो हम कमीशन कहाँ लिखते हैं, क्रेडिट साइड में लिखेंगे। यहाँ हम पहले लिख लेते हैं बाय ग्रॉस प्रॉफिट, उसकी जगह छोड़ देते हैं और उसके बाद लिखते हैं by commission 13,000 rupees. Discount debit side में स्टूडेंट दिया हुआ है डिस्काउंट, इसका मतलब हमने डिस्काउंट अलाउ किया है, ये हमारे लिए खर्चा है। अगर यही डिस्काउंट हमें क्रेडिट साइड में दिया होता तो हम उसको कमीशंस के नीचे लिखते क्रेडिट साइड में P&L account में, क्योंकि उसको हम मानते हमें डिस्काउंट मिला है। यहाँ हमने क्योंकि डिस्काउंट अलाउ किया है, हमारा खर्चा है, तो हम इसको P&L account के डेबिट साइड में लिखेंगे टू डिस्काउंट 2,000 रुपीज़। और आगे चलते हैं, बैड डेट्स दिए हुए हैं 16,000 रुपीज़, हम टू बैड डेट्स, इसमें कोई स्टार नहीं लगा है, इसका मतलब हम इसको आउटर कॉलम में भी लिख सकते हैं। Next is provisions for doubtful debts. ये स्टूडेंट्स क्रेडिट साइड में दिए हुए ट्रायल बैलेंस के, इसका मतलब ये हमारे प्रोविजंस हैं जो पिछले साल के प्रोविजंस हैं जो हमने इस साल कैरी फॉरवर्ड किए हैं। तो हमें ये अगर बैड डेट्स से एडजस्ट करने हैं तो हमें बैड डेट्स को हमें यहाँ पे इनर कॉलम में लिखना पड़ेगा और इसको हम प्रोविजंस फॉर डाउटफुल डेट्स को हम बाद में सबसे लास्ट में, जैसे हमने पहले भी आपको समझाया था, बाद में एडजस्ट करेंगे। अभी हम दूसरी एंट्रीज की तरफ चलते हैं। Next is creditors 2 lakhs rupees. Creditors हमारी बैलेंस शीट आइटम है, हम यहाँ पे दिखा देते हैं क्रेडिटर्स 2 लैक्स।
और आगे चलते हैं, कैश इन हैंड 52,000 और cash at bank 58,000। Cash in hand हमारा बैलेंस शीट आइटम आ गया, कैश इन हैंड 52,000 और कैश एट बैंक 58,000। लास्ट है land and building 2 lakhs rupees. Land and building मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ स्टूडेंट्स, आप मत लिखिएगा ऐसे, 2 लाख रुपीज़। तो अब हमारी सारी एंट्रीज हमने ट्रायल बैलेंस से कर ली हैं। अब हमारी एडजस्टमेंट एंट्रीज रहती हैं, अब हम इसको करते चलेंगे। पहली एडजस्टमेंट एंट्री है, stock on 31 March 2018 was valued at rupees 5,30,000। Closing stock है हमारा, बैलेंस शीट आइटम भी है और ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में हमारा आएगा। By closing stock to 5,30,000। इसके अलावा क्लोजिंग स्टॉक हमने बैलेंस शीट में लिख दिया 5,30,000। चलिए और आगे चलते हैं students. Salaries have been paid so far for 11 months only. Salaries जो हैं, जो हमने इनर कॉलम में देखिए 55,000 लिखा हुआ है, ये सिर्फ से 11 मंथ्स की ही पे हुई हैं। इसका मतलब अभी एक महीने की सैलरी पे नहीं हुई है। तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पे, 55,000 अगर 11 मंथ्स की हैं तो आपकी एक महीने की कितनी हो जाएगी, 5,000, है ना। इसका मतलब ये हमारी आउटस्टैंडिंग सैलरी है, अभी एक महीने की बाकी है। ऐड हम कर देंगे आउटस्टैंडिंग सैलरीज 5,000 रुपीज़ और ये हमारी सैलरीज हो जाएगी 60,000। और आउटस्टैंडिंग सैलरीज हमारी एक लायबिलिटी आइटम है, हम यहाँ पे ऐड कर देंगे लायबिलिटीज़ के अंदर आउटस्टैंडिंग सैलरी 5,000 रुपीज़। हो गई हमारी ये एंट्री, दोनों साइड एंट्री कर दी है हमने। और आगे चलते हैं, अनएक्सपायर्ड इंश्योरेंस 1,000, जो हमारा इंश्योरेंस एक्सपेंस है ये वाला, ये अनएक्सपायर्ड बताया है। इसका मतलब अनएक्सपायर्ड का क्या मतलब है, अभी एक्सपायर नहीं हुआ है करंट ईयर में, पेमेंट हमने कर दी है 4,000 रुपीज़ की, लेकिन इसमें से 1,000 रुपीज़ का इंश्योरेंस अभी एक्सपायर नहीं हुआ है। It means क्या हुआ, इसका मतलब ये प्रीपेड इंश्योरेंस हो गया। तो हम इसमें से क्या करेंगे, लेस कर देंगे प्रीपेड इंश्योरेंस। कितना है ये 1,000 रुपीज़, और हमारा करंट ईयर का इंश्योरेंस एक्सपेंस आ जाएगा 3,000। और प्रीपेड इंश्योरेंस हमने अगले साल का भी कर दिया है, तो इसका मतलब ये हमारी एसेट्स बन गई और हमारा आ जाएगा एसेट साइड में एज प्रीपेड ठीक है स्टूडेंट्स, 1000 रुपीज़ से। और आगे चलें, फोर्थ एडजस्टमेंट एंट्री है commission earned but not yet received amounting to rupees 1220 plus IGST 12% is to be recorded in the books of accounts. इसका मतलब ये जो कमीशंस है ये हमारा अभी पूरा कमीशंस नहीं है, इसके अलावा भी हमने और कमीशंस अर्न किया है जो अभी हमें मिला नहीं है। वो कितना कमीशंस है? वो कमीशंस है स्टूडेंट्स हमारा 1220। <clears throat> इसके ऊपर हमें IGST हमने और कलेक्ट करना है, और अगर हम कलेक्ट करते हैं तो हम उसको क्या बोलते हैं, आउटपुट IGST। इस पर अगर हम कैलकुलेट करते हैं 1220 पे 12% तो ये हो जाता है 146 रुपीज़। तो इसका मतलब टोटल हमको कमीशंस कितना कलेक्ट करना है स्टूडेंट्स, 1366। ये हमको और अभी मिलेगा जो हमने इस साल करंट ईयर में अर्न कर चुका है लेकिन मिला नहीं है। तो ये जो आउटपुट IGST है इसको हम बैलेंस शीट में एडजस्ट करेंगे, और अगर एडजस्ट नहीं होगा तो हम इसको लायबिलिटी साइड में दिखा देंगे और एज आउटपुट IGST। और यहाँ पे हम सिर्फ से 1220 अक्रूड कमीशंस में दिखाएंगे, commissions earned but not received, it means accrued commissions, accrued 1220, ये टोटल हो जाता है 14,220 रुपीज़। और हमारी एसेट्स भी बन जाती है जो हमारे कमीशंस को अर्न नहीं किया है, तो हमारी इसकी दूसरी एंट्री होगी अक्रूड कमीशंस। यहाँ पे स्टूडेंट्स हम पूरा अमाउंट दिखाएंगे 1366। ठीक है, समझ में आ गया स्टूडेंट्स। हमने यहाँ पे सिर्फ से बेस अमाउंट को दिखाया है 1220 को ऐड कर दिया, हमारा जो ऑलरेडी कमीशन रिसीव्ड था इसमें हमने ऐड कर दिया, और अक्रूड कमीशन हमारी एसेट्स बन जाती है क्योंकि हमें अभी अर्न नहीं हुआ है, तो ये हमारी एसेट्स बन गई। और इसके अंदर हम आउटपुट IGST यहाँ पे जोड़ के लिखेंगे और एक लायबिलिटी साइड में भी लिख देंगे आउटपुट IGST। Output IGST कितना है ये 146 रुपीज़। ये यहाँ पे इसलिए लिखा है क्योंकि इस क्वेश्चन में अगर हमारे पास इनपुट IGST होता तो हम उसके साथ एडजस्ट कर देते, लेकिन इनपुट IGST है ही नहीं, तो हमें आउटपुट IGST as liability हमें दिखानी पड़ेगी। तो अब हमारी ये एंट्री कंप्लीट हो जाती है। Next is provision for doubtful debt is to be brought up to 3% of the sundry debtors. इसका मतलब जो हमारे सन्ड्री डेटर्स हैं इसके ऊपर हमें 3% मेंटेन करना है प्रोविजंस। तो इसमें से हम माइनस कर देंगे, सन्ड्री डेटर्स हमारे रिड्यूस हो जाएंगे, लेस प्रोविज़न 3% हो जाता है स्टूडेंट्स 12,000 रुपीज़, और टोटल सन्ड्री डेटर्स रह जाएंगे अब 3,88,000 के।
ठीक है, अब आ जाइए इसकी सेकंड एंट्री की तरफ। हम बैड डेट्स के अंदर इसको हम ऐड कर देंगे, ऐड प्रोविजंस 12,000 रुपीज़। तो ये टोटल हो गया बैड डेट्स प्लस में प्रोविजंस मिला के 28,000 रुपीज़। अब हमने स्टूडेंट्स एक आपको याद होगा हमने प्रोविजंस फॉर डाउटफुल डेट जो ट्रायल बैलेंस में दिए हुए थे 9,000 रुपीज़ की, वो एंट्री हमने भी छोड़ दी थी कि हम बाद में करेंगे। अब उसका टाइम आ गया, अब इसको हमको माइनस करना पड़ेगा क्योंकि ये ओल्ड प्रोविजंस है 9,000 रुपीज़ के, हमें इसकी ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं ज़रूरत? क्योंकि हमने अभी मेंटेन कर ली है 3% ऑन सन्ड्री डेटर्स, इसी को ही मेंटेन रखना है। अब और पुराने प्रोविजंस की ज़रूरत नहीं है, तो आप इसको लेस कर दीजिए, लेस ओल्ड प्रोविज़न 9,000 रुपीज़। तो टोटल हमारे पास ये बैड डेट्स प्लस प्रोविजंस कितने रह गए, 19,000 रुपीज़ के। क्लियर है? और आगे चलते हैं। Manager is to be allowed a commission of 10% of net profit after charging such commissions. Students, manager को जो कमीशन दिया जाता है नेट प्रॉफिट के ऊपर, वो जब नेट सारी एंट्रीज हो जाएंगी उसके बाद हम चार्ज करेंगे। तो अभी हम इस एंट्री को अभी बाद में करते हैं। तो अभी हमारे पास दो एंट्रीज बची हुई हैं। नेक्स्ट एंट्री है furniture is depreciated at 10% per annum. Furniture हमने इनर कॉलम में लिखा हुआ है, लेस डेप्रिसिएशन इसमें से कर देते हैं, लेस डेप्रिसिएशन 10% का मतलब 10,000 हो गया, और फर्नीचर का जो बैलेंस अमाउंट रह गया वो 90,000। इसके अलावा हमारे को जो इसकी सेकेंड एंट्री होगी वो depreciations on furniture 10,000 rupees हम P&L account के डेबिट साइड में कर देंगे। दोनों एंट्रीज हो गई हमारी। इसके आगे चलते हैं। Only 1/4 of advertisement expenses are to be written off. ये जो एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस हैं ये कहता है 1/4 ही रिटर्न ऑफ करने हैं करंट ईयर में। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि ये एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस हमने 50,000 जो कर दिए हैं वो आने वाले सालों के लिए भी हैं। इसमें से सिर्फ से 1/4 ही इस साल को परटेन करते हैं। 1/4 का मतलब हो गया 50,000 डिवाइडेड बाय 4 आप करोगे तो ये आ जाएगा 12,500। It means 12,500 he current year को परटेन करते हैं, तो हमने 12,500 लिख दिया। और ये कौन से एक्सपेंसेस हुए फिर जो 30 से जो बैलेंस कितना बच गया 37,500। ये एक्सपेंसेस कौन से हैं इसको बताइए, इसको क्या बोलोगे आप? इसको बोलेंगे Deferred revenue expenditure.
क्यों बोलेंगे? क्योंकि ये एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस है जो हमने करंट ईयर में किया है 50,000 का, और करंट ईयर में सिर्फ से 12,500 ही कंज्यूम हुए हैं। आने वाले सालों के लिए भी हमने करंट ईयर में कर दिया है। अब हो सकता है वो नेक्स्ट ईयर में पूरा कंज्यूम हो जाए या उसके भी आगे नेक्स्ट ईयर में कंज्यूम हो। तो ये हमारा बनता है deferred revenue expenditure. Deferred revenue expenditures को आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, आप अच्छी तरह जानते हैं। हमने एक साल में एक्सपेंसेस कर दिया है जिसका बेनिफिट करंट ईयर में कंज्यूम नहीं हो सकता, इसको आने वाले एक साल में या आने वाले और भी कई सालों में इसका बेनिफिट मिलेगा। इसको बोलते हैं Deferred revenue expenditures. एक चीज़ ध्यान रखिएगा, प्रीपेड एक्सपेंसेस और Deferred revenue expenditures में फ़र्क होता है। प्रीपेड एक्सपेंसेस हमारे यहाँ पे ये इंश्योरेंस के थे, हमको यहाँ पे एग्जैक्ट अमाउंट मालूम था 1000 रुपीज़ जो अगले साल का है, नेक्स्ट ईयर का है। Deferred रेवेन्यू केस में हमको ये मालूम नहीं 37,500 हमारे नेक्स्ट ईयर में कंज्यूम होंगे या उसके भी आने वाले साल में या उसके भी बाद वाले साल में होंगे। तो इसलिए इन दोनों में डिफरेंस को ध्यान रखिएगा, प्रीपेड एक्सपेंसेस और Deferred revenue एक्सपेंसेस ये अलग अलग हैं। अब ये Deferred revenue एक्सपेंसेस हमने जो 37,500 निकाले हैं ये अब हमारी एसेट्स बन गए क्योंकि हमने एडवांस में पे कर दिया है। तो आप इसको बैलेंस शीट्स में Deferred revenue expenditure लिख सकते हो, ब्रैकेट में लिख दीजिए एडवर्टीजमेंट। ये है हमारे 37,500। चलिए अब हमारी लास्ट एंट्री जो हमने अभी छोड़ दी थी, अब हम उसके ऊपर आते हैं, Managers commission के ऊपर। सबसे पहले स्टूडेंट्स हम Managers commission को समझते हैं, हम क्यों देते हैं। मैनेजर भी स्टूडेंट्स हमारे बिजनेस के अंदर एक एज एन एम्प्लॉय काम करता है। अब अगर हमारा मैनेजर प्रोफेशनली क्वालिफाइड है, उसने अगर मार्केटिंग के एक्सपर्ट्स है वो, तो उसको हम ये कहते हैं कि अगर तुमने हमारी सेल बढ़ाई है, अगर हमारी सेल में इंक्रीज़ करते हो तुम, तो हम आपको सैलरी के अलावा कुछ कमीशंस और देंगे, मान लो 10% कमीशंस और देंगे। उससे क्या होता है, जो हमारा मैनेजर है उसको थोड़ा सा इंसेंटिव मिलता है, वो और मेहनत करता है और हमारे कंपनी के लिए अच्छे मार्केटिंग स्ट्रेटजीज लेके आता है। अच्छी स्ट्रेटजीज लेके आएगा तो कंपनी में और ज़्यादा प्रॉफिट होगा, तो उस प्रॉफिट के ऊपर भी 10% मैनेजर को कमीशन दिया जाता है। तो सबसे पहले अभी हम मैनेजर कमीशन को समझते हैं किस किस चीज़ों पे निकल सकता है। मैनेजर कमीशन सब कभी कभी मैनेजर कमीशन निकलता है ऑन सेल्स। अगर मैं आपको बोलूं कि मैनेजर कमीशन ऑन सेल निकालना है 10%, तो आप इस केस में 10% सेल्स फ़ौरन निकाल दोगे, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगाओगे। 31 लैक्स का मतलब 3,10,000 रुपीज़ आप Managers commission फ़ौरन यहाँ पे लिख दोगे और बैलेंस शीट्स में भी आउटस्टैंडिंग Managers commission. अब इस केस में अगर यहाँ पे सेल्स के साथ में रिफंड भी होता, सेल्स रिटर्न, तब आप Managers commission किस पे देते? तब हम देते नेट सेल्स के ऊपर। नेट सेल्स मतलब सेल्स माइनस में रिटर्न, सेल्स रिटर्न।
ठीक है, इसके ऊपर हम Managers commission देते हैं। एक और तरीका होता है Managers commission निकालने का, ऑन ग्रॉस प्रॉफिट। अब हम अपने इसी केस में ले लेते हैं, पहले हम ग्रॉस प्रॉफिट निकालते हैं, दोनों साइड का टोटल कर देते हैं। ये आ गया 36,30,000, यही फिगर हम यहाँ पे भी लिख देते हैं 36,30,000। और अगर हम 36,30,000 में से ये सारी फिगर्स माइनस कर दें तो हमारे पास ग्रॉस प्रॉफिट आ जाएगा 36,30,000 माइनस में 4,50,000 माइनस में 26 lakhs minus में 46,000। तो ये आ गया स्टूडेंट्स 5,34,000। ये हमारा ग्रॉस प्रॉफिट आ जाता है 5,34,000 टू ग्रॉस प्रॉफिट, और इसको हम ट्रांसफ़र कर देते हैं P&L account में 5,34,000। अब Managers commission के ऊपर आ जाइए फिर से। अगर मैनेजर कमीशन हमें ग्रॉस प्रॉफिट में निकालना है तब हम फटाक से निकाल देंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। 5,34,000 का 53,400 आ जाएगा, हम 53,400 P&L account में लिख देंगे और इतना ही हम लायबिलिटी साइड में लिख देंगे। अब एक और तरीका आता है ऑन नेट प्रॉफिट, और नॉर्मली यही एग्जाम में आता है कि provide managers commissions on net profit before या आफ्टर चार्जिंग his commissions. अब इसमें दो पार्ट्स हमारे पास हो गए, बिफोर चार्जिंग कमीशंस और net profit after charging managers commission. इसको हम अच्छे से समझेंगे। दोनों ही केस में हम क्या करेंगे, पहले तो Managers commissions को हम डेबिट कर देते हैं, तो आपको पता ही है Managers commissions अकाउंट हमारा डेबिट हो जाता है, और हम क्रेडिट किसको करते हैं, टू आउटस्टैंडिंग Managers commission. ठीक है, ये एंट्री होती है और ईयर एंड में हम Managers commissions को P&L account में दिखा देते हैं और ये हमारी लायबिलिटी साइड चली जाती है। ये आपको बहुत अच्छे से मालूम है। अब in case managers commissions before charging net profit, इसको समझने के लिए हम अपनी करंट इलस्ट्रेशंस के ऊपर आ जाते हैं। अब हमें अगर यहाँ पे नेट प्रॉफिट निकालना हो तो स्टूडेंट्स हम क्या करेंगे, सिंपली हम इनका टोटल करेंगे और इस टोटल में से हम इसको माइनस कर देंगे। चलिए अब हम ऐसे ही करते हैं। पहले अब हम रफ नेट प्रॉफिट तो निकाल ही लेते हैं। ये टोटल आ रहा है 5,48,220। इसको आप इधर भी लिख सकते हो इसमें से अगर हम ये सारी चीज़ें माइनस कर दें तो हमारा नेट प्रॉफिट आ जाएगा 5,000 प्लस में 60,000 प्लस में 24,000 प्लस में 12,500 प्लस में 5,000 प्लस में 29,000। अब ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, हमारा इन सब का टोटल आ रहा है यहाँ से लेकर यहाँ तक 135500। जब हम 548,220 में से 1,35,500 को माइनस कर देंगे तो हमारे पास प्रॉफिट आ जाएगा। करंट सिचुएशन में हम इसको अभी रफ नेट प्रॉफिट मानते हैं, तो ये कितना आ जाता है 548,220 माइनस में 13,550, 412720। इसको हम बोलेंगे profit before manager commission 412720। अब आप ये बताइए, ये जो हमने अभी प्रॉफिट निकाला है ये मैनेजर कमीशन से पहले का है या बाद का है? अभी हमने मैनेजर कमीशन तो दिया ही नहीं है ना, तो मैनेजर कमीशन से पहले का है ना ये वाला कमीशन। इसको हम लिखते हैं बिफोर और एक अभी हम लिखेंगे यहाँ पे आफ्टर। बिफोर अगर केस में आता है 10% तो हम क्या करेंगे, सिंपली 41272 को हम Managers commissions को हम माइनस करके हम नेट प्रॉफिट निकाल देंगे। इसको चलिए हम निकालते हैं, 412720 माइनस में 41272, यहाँ पे हमारा नेट प्रॉफिट आ जाता है 371448। अब देखिए स्टूडेंट ध्यान देने लायक है, इन केस नेट प्रॉफिट से पहले Managers commission निकालना है तो हम इसको सिंपली यहाँ पे लिख सकते हैं Managers commission, मैनेजर कमीशन, और फिर हमारा निकलेगा नेट प्रॉफिट। तो it means हम मैनेजर कमीशन यहाँ लिख सकते हैं और नेट प्रॉफिट हमारा ये आ जाएगा 371448। इसके बाद आप इसको टोटल करेंगे तो हमारा टैली हो जाएगा। अब आ जाइए सेकंड सिचुएशंस पे। यहाँ पे ये कहता है manager is to be allowed a commission of 10% of net profit after charging such commissions. मतलब हमारे पास बिफोर चार्जिंग Managers commission तो हमारा कितना है 412720, ना तो हमें Managers commission मालूम है, ना हमें नेट प्रॉफिट मालूम है। और अब क्वेश्चन हमें क्या कहता है कि हमें जो Managers commission निकालना है वो इस फिगर के ऊपर निकालना है 10%। ये फिगर हमें मालूम नहीं है। अब ये फिगर हमें तब मालूम होगी जब हमें Managers commission निकलेगा। अब हमें ये दोनों ही फिगर्स नहीं मालूम है, तो अब इसको कैसे कैलकुलेट किया जाए? इसको कैलकुलेट बहुत आसानी से हो जाएगा स्टूडेंट्स। इसके लिए हमें एक थोड़ा सा सिर्फ से बेस कंसेप्ट समझना पड़ेगा। आप पहले इस तरफ आ जाइए। यहाँ पे हमने हमारा जो रफ प्रॉफिट था हमारा ये था, इसके ऊपर हमने 10% निकाला था, ठीक है। अगर हम इसको परसेंटेज में बात करें तो हमारा ये कितना था, 100% था। 100% के ऊपर हमने 10% निकाला था और उसको माइनस करने के बाद हमारे पास 90% नेट प्रॉफिट आ गया था, जिसको हम ये कह सकते हैं। अब इस केस में हमारे को निकालना है 10% इस नेट प्रॉफिट का, यहाँ वाले नेट प्रॉफिट का। इसका मतलब अगर हम 100% इसको मान रहे हैं, यहाँ पे हमने 100% ये माना था, परसेंटेज की फिगर में हम बात करें, अगर यहाँ 100% है तो ये कितना है, 10%। इसी के ऊपर तो 10% निकालना है Managers commission. तो यहाँ इसका मतलब हमारा जो रफ प्रॉफिट हो जाएगा ये कितना हो जाएगा, 110%। 110% में से हम 10% माइनस करेंगे तभी तो 100% आएगा। तो ये हमारा एक फार्मूला बन जाता है स्टूडेंट्स, बहुत अच्छा, कि manager commission is equal to net profit before charging commission, into में rate divided by rate plus में 100। यही तो हमने यहाँ पे किया है। जो हमारा रेट है उसके हमने ऊपर हमने 100 प्लस करके हमने 110 निकाल दिया। तो इस केस में हमारा जो फार्मूला बन गया, net profit before charging commissions into में rate. Net profit before charging commissions कितना है हमारा, ये है 412720, इंटू में रेट कितना है 10%, डिवाइडेड बाय रेट प्लस में 100, 110%। तो आपका ये मैनेजर कमीशंस निकल आएगा। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। 412720 इंटू में 10 डिवाइडेड बाय 110, 37520, 37520। अब देखिए यहाँ पे जो Managers commission निकला है ये कम होगा। हमने जो यहाँ पे Managers commission निकाला था, ये Managers commission निकला था 41,272, ये निकला है 37,520।
ठीक है, समझ में आ गया स्टूडेंट्स, ये फार्मूला हमारा बन गया है। इन केस 20% होता तो हमारा net profit before charging commissions into में रेट 20% डिवाइडेड बाय 100 प्लस में 20, 120 हो जाता, 5 हो जाता तो 5 अपॉन में 105 हो जाता। इस तरह से हमारा फार्मूला बना है ये। और बेस समझाने के लिए मैंने बताया कि जो हमारा नेट प्रॉफिट है इसको आप 100% मानिए, इसके ऊपर 10% लगा तो इसका मतलब जो हमारा रफ प्रॉफिट हमने निकाला था वो 110% था, उसमें से हमने ये माइनस किया है। अब हम इस अमाउंट को यहाँ पे लिख देते हैं और फिर देखते हैं कितना आता है हमारा 37520, और हम इसको माइनस करेंगे 412720 माइनस में 37520, 375200, 375200। अब देखिए स्टूडेंट्स, ये 100% है, इसका 10% ये निकला ना 37520, और इन दोनों को ऐड कर दिया तो हमने 412720। तो अब हम इस अमाउंट को लिख सकते हैं Managers commission को 37520, 37520, और हमारा नेट प्रॉफिट भी हमारी यही फिगर है 37520, 375200। ठीक है, हमारा नेट प्रॉफिट निकला है, Managers commission निकला है। Managers commission को भी हमने यहाँ पे और ऐड करना है, outstanding managers commissions liability side में 37520, और नेट प्रॉफिट को हम ऐड कर देंगे। ऐड यहाँ पे नेट प्रॉफिट 375200, ये हो जाएगा 200 5111, 11,15,200। तो स्टूडेंट्स हमारी यहाँ सारी एंट्रीज कंप्लीट हो चुकी हैं। अब हमने सिर्फ से बैलेंस शीट्स का टोटल टैली करना है और देखना है कि हमारा लायबिलिटीज़ और एसेट्स इक्वल आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। चलिए अब हम लायबिलिटी साइड का टोटल करते हैं। 111520 प्लस में 2 lakhs plus में 5,000 प्लस में 146 प्लस में 37520, ये आ गया 13,57,866, 13,57,866। एसेट्स का भी टोटल कर लेते हैं, 90,000 प्लस में 3,88,000 प्लस में 52,000 प्लस में 58,000 प्लस में 2 लाख प्लस में 5,30,000 और 2366 प्लस में 3750, 13,57,866।
ये हमारी दोनों साइड की बैलेंस शीट्स टैली हो रही है, लायबिलिटीज़ और एसेट्स इक्वल आ रहे हैं, इसका मतलब हमारा हमने सारी ट्रांजेक्शन सही करी है। तो स्टूडेंट्स हमारा यहाँ क्वेश्चन पूरा होता है, हमने सारी एंट्रीज़ कर ली, हमारा एसेट्स और लायबिलिटीज़ भी इक्वल आ गया। अभी एक चीज़ मैं इसमें और ऐड करना चाहूँगा, अगर इस क्वेश्चन में आपको Interest on Capital दिया होता तब आप Interest on Capital मान लीजिए 10% दिया होता तो आप किस पे कैलकुलेट करते? आप इस वाले पे कैलकुलेट करते 7,40,000 पे करते या 8 लाख के ऊपर करते? याद रखिएगा स्टूडेंट्स, Interest on Capital हमेशा हमारा ओपनिंग कैपिटल पे होता है। ये हमारी ओपनिंग कैपिटल निकल के आई है और ये हमारी है closing capital at the end of the accounting period. तो हमारा 10% अगर Interest on Capital होता तो हम 80,000 रुपीज़ यहाँ पे ऐड कर देते, ऐड करते और उसके बाद सारी फिगर्स ऐसे ही आती। और Interest on Capital क्योंकि कंपनी के लिए एक्सपेंस हो जाता है तो ये हमारे P&L account में के डेबिट साइड में आ जाता। तो स्टूडेंट्स हमारा यहाँ ये वीडियो पूरा हो जाता है। इस वीडियो में मेनली हमको आपको Managers commission के ऊपर बताना था। अगर बिफोर चार्जिंग कमीशंस आता है तो बहुत सिंपल होता है, आपको यहाँ पे net profit before charging commissions into में rate divided by 100, simply 100 rate से मल्टीप्लाई करना होता है। और in case after charging such commissions होता है तो हम इसमें rate divided by rate plus 100 करते हैं। सिर्फ से यही आपको याद रखने का है। तो चलिए ठीक है, अब हम इस वीडियो को फिनिश करते हैं और अगले वीडियो में हम नया कंसेप्ट लेके आएंगे। तब तक आप बने रहिए, हमारे वीडियोस को देखते रहिए। कुछ अगर डाउट्स हों तो डाउट्स क्लियर करिए, मेरे को कमेंट सेक्शन में लिखिए। तो ठीक है, फिर अभी हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए। Thank you very much.